हेलो दोस्तों, Geo Guruji Classes में आपका स्वागत है। मैं ROHITSHARMA. सब्जेक्ट आज अपना है REET SST MODEL PAPER 2022 नए सिलेबस पर आधारित। ये 60 क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आया हूँ। देखिए, ये जो पेपर है वो नए सिलेबस पर आधारित है, ठीक है। तो सबसे पहला जो अपना क्वेश्चन है वो है, स्वतंत्रता के बाद सिंधु घाटी सभ्यता के सर्वाधिक स्थल कहाँ मिलते हैं? ए ऑप्शन में है गुजरात, बी में हरियाणा, सी पंजाब और डी है उत्तर प्रदेश। तो इसमें सही ऑप्शन जो है वो आपका है गुजरात। जैसे कि गुजरात के अंदर आपका सुरकोटड़ा है, धोलावीरा है, लोथल, ऐसे कई सभ्यता जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन अपना आता है वो है, निम्न में से कौन सी सामान्य लोगों की संस्था थी? ए ऑप्शन में है समिति, बी में सभ्यता, सी में ए और बी दोनों, ठीक है, और डी में इनमें से कोई नहीं। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो आपका होगा ए ऑप्शन। देखिए, समिति जो है वो केंद्रीय राजनीतिक संस्था है और समिति के अध्यक्ष को हम ईशान कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि समिति का दूसरा नाम क्या है, तो आपको बताना है ईशान, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं अपन। तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है देखिए। देखिए, जैन धर्म के अनुसार तीन रत्नों का, त्रिरत्नों का अनुसरण करने से कर्मों का जीव और प्रवाह रुक जाता है, जिसे हम कहते हैं। इसमें देखिए ए ऑप्शन में है संवर, दूसरा है निर्जला, तीसरा मोक्ष और चौथा है आस्त्रव, ठीक है। तो देखिए इसमें जो सही ऑप्शन वो होगा वो आपका होगा ए संवर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। चौथे नंबर का क्वेश्चन जो आता है वो है अपना नंद वंश का अंतिम सम्राट कौन था? तो इसके अंदर ए ऑप्शन में है महाजनपद, बी में है घनानंद, सी में है कांकवर्ण, काकवर्ण और डी में है उदायनी। इसमें सही आंसर जो है वो है बी, बी ऑप्शन इसका राइट है, ठीक है। अब मैं बताऊं आपको, जो यूनानी लेखक ने इसे अग्रिमीज नाम दिया था, किसको? घनानंद को। इस समय सिकंदर का हमला भारत पर हुआ था और ये जो आपका नाम सुना होगा आपने, चंद्रगुप्त मौर्य ने जो घनानंद है उसकी हत्या कर दी थी और मौर्य वंश की स्थापना इसी समय हुई थी, ठीक है। तो ये इसकी कुछ डिटेल है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। पांचवें नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है, अशोक के शासनकाल के कुमार कहाँ नियुक्त किए जाते थे? ए ऑप्शन में है तक्षशिला, तोसाली एवं उज्जैनी, बी ऑप्शन में है तक्षशिला, उज्जैनी, जूनागढ़, सी ऑप्शन में है तक्षशिला, तोसाली, सोपारा और डी ऑप्शन में है उज्जैनी, मथुरा, येरागुड्डी। तो इसमें सही जो आंसर है वो अपना होगा ए ऑप्शन, तक्षशिला, तोसाली एवं उज्जैनी। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं अपन। छठे नंबर का क्वेश्चन जो आपका आता है वो है, निम्न में से कौन मनुस्मृति पर लिखी गई अपनी टीका के लिए प्रसिद्ध है? ए ऑप्शन में है अपराक, दूसरा है बी ऑप्शन में है मेघातिथि, सी ऑप्शन में है विज्ञानेश्वर, डी ऑप्शन में है विश्व रूप। तो इसके अंदर जो आंसर होगा वो आपका होगा बी ऑप्शन मेघातिथि। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सातवें नंबर का जो क्वेश्चन आपके सामने है वो है अरब यात्री सुलेमान किस गुर्जर प्रतिहार शासक के काल में भारत आया था? ए ऑप्शन में है Mihir Bhoj first, B option में है महेंद्र पाल फर्स्ट, सी ऑप्शन में है नागभट्ट टू और डी ऑप्शन में है महिपाल फर्स्ट। तो इसके अंदर जो सही आंसर होगा वो आपका होगा ए ऑप्शन मिहिर भोज फर्स्ट। ठीक है, चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। आठवें नंबर का क्वेश्चन जो आता है वो है, देखिए, पैगम वंश का आनंद मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसको देखेंगे अपन। सबसे पहले ऑप्शन में आता है भारत, बी में पाकिस्तान, सी में म्यांमार और चीन जो कि डी ऑप्शन में आता है अपना। तो इसमें सही जो आंसर होगा वो होगा आपका म्यांमार। आपने म्यांमार जो कि बर्मा जो है आपका, बर्मा दूसरा नाम है इसका बर्मा, और 1105 के अंदर 1105 में इस आनंद मठ जो मंदिर है, आनंद मंदिर, इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, तो इसकी छोटी डिटेल है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं अपन। नवे नंबर का जो क्वेश्चन है <clears throat> वो है महाराणा प्रताप ने मुगल सेना को बुरी तरह पराजित किया था, ये कहाँ पे किया था देखते हैं। देखिए ए ऑप्शन में है गोगुंदा, बी ऑप्शन में है बनाया बयाना सॉरी, सी ऑप्शन में है खातोली और डी ऑप्शन में है दीवार दिवेर। ठीक है, अब देखिए इसमें जो आपका ऑप्शन जो होगा वो डी ऑप्शन आपका इसमें राइट होगा। और आपको मैं बता दूं अक्टूबर पंद्रह के अंदर ये युद्ध हुआ था, दिवे युद्ध। ठीक है, चलिए अठारह सौ अठारह सौ बयासी के अंदर ये युद्ध आपका हुआ था। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अपना आता है दसवां क्वेश्चन देखते हैं। मराठों का सर्वप्रथम किसने मनसबदारी व्यवस्था में शामिल किया? मनसबदारी व्यवस्था सबसे पहले ऑप्शन में आता है अकबर, बी ऑप्शन में जहांगीर, सी ऑप्शन में शाहजहां और डी ऑप्शन है औरंगजेब। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो है अकबर। ठीक है, मनसबदारी प्रथा, देखिए पहले तो मनसबदारी प्रथा होती क्या है। मनसबदारी जो प्रथा है, ठीक है, इसका आंसर मैं बता रहा हूँ आपको। मनसबदारी प्रथा, इसका अर्थ है जो मुगल जो प्रशासन था उसमें किसी भी व्यक्ति को कोई पद दे दिया जाता था और ये जो पद होते थे इसको तीन भागों में बांटा गया है। पहला पद जो है उसको बोलते हैं उमरा, उमरा मतलब छोटा।
पहला पद होता था। दूसरे नंबर का पद जो था वो है अमीर ए उमदा, ये मध्यम पद होता था। और जो तीसरे नंबर का वो पद है वो है अमीर ए आजम, ये तीसरे नंबर का पद होता था। मतलब तीन पद मिलाकर जो शब्द बनता है वो है मनसब, मनसबदारी, ठीक है ना, जो एक तरीके से प्रशासन, जो मुगल प्रशासन था उसमें एक पद हुआ करता था जो लोगों को दिया जाता था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आता है, ग्यारहवें नंबर का क्वेश्चन आता है, स्वामी विवेकानंद के गुरु कौन थे? तो इसमें देखिए स्वामी विवेकानंद के गुरु कौन थे। पहला ए ऑप्शन में रामकृष्ण परमहंस, बी ऑप्शन में है स्वामी विराजानंद, सी ऑप्शन में है स्वामी श्रद्धानंद और डी ऑप्शन में है स्वामी सहजानंद। तो इसमें सही आंसर ए होगा अपना। देखिए स्वामी रामकृष्ण परमहंस जो है इनके जो गुरु थे, और स्वामी विवेकानंद जी जो थे इनका बचपन का नाम था, कई बार क्वेश्चन में आता है स्वामी विवेकानंद का बचपन का नाम क्या है, तो मैं बता दूं आपको नरेंद्र नाथ दत्त था, और पिता का नाम था विश्वनाथ दत्त और माता का नाम था भुवनेश्वरी, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें से तीन क्वेश्चन मैंने आपको बताए। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। बारहवें नंबर का क्वेश्चन है, शिवाजी, शिवाजी गणपति उत्सव में प्रारंभ किया। शिवाजी गणपति उत्सव में प्रारंभ किया। आ, एक तरीके से हम कहें कि ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है। आ, इसमें आ, शिवाजी गणपति उत्सव प्रारंभ किया गया था। इसमें शिवाजी, सॉरी शिवाजी उत्सव, ये दो क्वेश्चन इसमें दिए हुए हैं, ठीक है, शिवाजी उत्सव और गणपति उत्सव, ठीक है, इसमें दो क्वेश्चन है। देखिए ये उत्सव प्रारंभ किया गया था, किया गया था किसके माध्यम से? सी ऑप्शन इसमें सही होगा, बाल गंगाधर तिलक। देखिए बाल गंगाधर तिलक जो थे इन्होंने अट्ठारह सौ, अठारह सौ तिरानवे इसमें तो शुरू किया गया था कौन सा? शिवाजी उत्सव, और अट्ठारह सौ पचानवे में, ठीक है, अट्ठारह सौ पचानवे में शुरू किया गया था गणपति उत्सव। और ये किसने प्रारंभ किया था? बाल गंगाधर तिलक ने। और इसका करने का भी उद्देश्य था, इसे उत्सव को मनाने का उद्देश्य ये था कि राष्ट्र भावना जगाना भारत के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आता है, तेरहवें नंबर का क्वेश्चन आता है, भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से इसलिए माना जाता है क्योंकि, ए ऑप्शन में देखिए क्या लिखा हुआ है, राज्य अध्यक्ष का चुनाव होता है। बी ऑप्शन में है उसे 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता प्राप्त हुई। सी ऑप्शन में है उनका अपना लिखित संविधान है, और डी ऑप्शन में उसकी सरकार संसदीय प्रणाली के अनुसार है। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो होगा आपका ए ऑप्शन, राज्य अध्यक्ष का चुनाव होता है। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन अपना आता है चौदहवें नंबर का, बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका। ठीक है, इसमें सही आंसर क्या होगा देखते हैं। सबसे पहले ए ऑप्शन में है केवल निरुद्ध व्यक्ति द्वारा ही दाखिल किया जा सकता है, दूसरा केवल हितबद्ध व्यक्ति द्वारा दाखिल किया जा सकता है, और तीसरा है किसी भी निजी व्यक्ति द्वारा दाखिल किया जाता है, या फिर निरुद्ध या फिर हितबद्ध दोनों व्यक्तियों द्वारा दाखिल किया जाता है। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो आपका होगा डी ऑप्शन। ठीक है, डी ऑप्शन इसमें सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। चौद पंद्रहवें नंबर का क्वेश्चन अपना है ये, भारतीय नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त कराने की बात कही गई है, किस अनुच्छेद में की गई है देखते हैं। अनुच्छेद 40, अनुच्छेद 44, अनुच्छेद 47 या अनुच्छेद उनतालीस ए। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो अपना होगा बी ऑप्शन। चौवालीसवें अनुच्छेद के अंदर भारतीय नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त कराने की बात कही गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आता है सोलहवें नंबर का क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के तहत देश में एक स्वतंत्र निर्वाचन आयोग की स्थापना का प्रावधान है? ए ऑप्शन अनुच्छेद 324 फर्स्ट, अनुच्छेद 103, अनुच्छेद 125, अनुच्छेद 126 दो। तो इसमें सही जो आंसर होगा वो है अनुच्छेद 324, सही आंसर इसका ये होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। चलिए सतवें नंबर के क्वेश्चन पे अपन आते हैं। किस किशोर न्याय बालकों की देखभाल एवं संरक्षण अधिनियम 2015 को राष्ट्रपति की मंजूरी कब प्राप्त हुई? ए ऑप्शन में देखिए 31 दिसंबर 2015, बी ऑप्शन 15 नवंबर 2015, सी ऑप्शन में है 20 अक्टूबर 2015 या डी ऑप्शन है 24 सितंबर 2015। तो इसमें सही आंसर जो होगा 31 दिसंबर 2015। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। अठारहवें नंबर का क्वेश्चन आता है, अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार होता है? सबसे पहला ऑप्शन है विधायी, दूसरा प्रशासनिक, सी न्याय और डी है व्यक्तित्व। तो इसमें सही आंसर जो आपका होगा वो होगा ए ऑप्शन विधायी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। 19वें नंबर का क्वेश्चन है वो है राज्यसभा के सदस्यों को नामित नामित करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको है? राष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति को, न्यायपालिका या फिर लोकसभा। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो आपका होगा राष्ट्रपति। ठीक है, चलिए, क्योंकि अब मैं बता दूं आपको जो राज्यसभा के सदस्य की बात करें, देखो राज्यसभा के कुल सदस्य जो है वो है अपने 245। ठीक है, कुल सदस्यों की बात करें, और निर्वाचित जो सदस्य है वो है 233, ये निर्वाचित है। ठीक है, तो इस तरीके से इन सदस्यों का जो अधिकार है वो किसको, निम्नलिखित में किसको दिया गया? राष्ट्रपति को। चलिए उसमें जो बच गए बारह वो आपके राष्ट्रपति से संबंधित है। चलिए आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं। बीसवें नंबर का क्वेश्चन आता है, वो है लोकसभा में वोटिंग के दौरान पहले चरण में कौन मत नहीं डाल सकता? अध्यक्ष, केंद्रीय मंत्री, लोकसभा के सदस्य या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा आपका अध्यक्ष। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना नेक्स्ट है इक्कीसवें नंबर का क्वेश्चन, केंद्रीय सरकार में मंत्रिमंडल सचिवालय किसके प्रभार के अंतर्गत है? ए ऑप्शन संसदीय कार्य मंत्री, बी ऑप्शन है भारत का राष्ट्रपति, भारत का प्रधानमंत्री व कैबिनेट मंत्री। तो इसमें सही ऑप्शन जो आपका होगा भारत का प्रधानमंत्री। चलिए अगला क्वेश्चन अपना है बाईसवें नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है? देखिए, भारतीय राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? पहला संघीय मंत्रिमंडल, दूसरा उपराष्ट्रपति, तीसरा प्रधानमंत्री और चौथा है राष्ट्रपति। तो इसमें सही ऑप्शन जो है वो आपका होगा राष्ट्रपति का। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। तेईसवें नंबर का क्वेश्चन जो है वो है, देखिए ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, इसमें हम लिख सकते हैं गरस्ती चालीसा, ठीक है, ग र ज ती, ठीक है, गरस्ती चालीसा, गरस्ती चालीसा प्रचंड पचासा एवं चीखता साठा, सीखता है ये थोड़ा मिसप्रिंट है, ठीक है, इस जगह अपन लिख देंगे चीखता साठा, ठीक है। तो गरस्ती चालीसा, देखो गरस्ती चालीसा, अब मैं बताऊं आपको, जैसे मान लीजिए ये आपका ग्लोब है, इस ग्लोब के अंदर अब हम बात करते हैं, इसके अंदर सही आंसर तो मैं बता दूं आपको। देखो इसमें ए ऑप्शन तो है समुद्री तूफान, बी ऑप्शन है दक्षिणी गोलार्ध में पश्चिम पवने, सी ऑप्शन में है उत्तरी गोलार्ध में पश्चिमी पवने और डी ऑप्शन में है प्रशांत महासागरीय धारा। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो अपना होगा बी आंसर। अब मैं आपको बता देता हूँ इसमें किस तरीके से है। देखिए दक्षिणी गोलार्ध, सबसे पहले बात बताऊं आपको मैं, ये जो बीच की रेखा है ये जीरो डिग्री है, ठीक है, और ये नीचे वाला जो पार्ट है वो आपका दक्षिणी गोलार्ध वाला पार्ट है। अब इस दक्षिणी गोलार्ध वाले पार्ट के अंदर जीरो से हम आगे की ओर बढ़ते हैं इधर, तो नब्बे डिग्री आपका यहाँ पे होता है, ठीक है, नब्बे डिग्री यहाँ पे होता है, जीरो से इधर की ओर चलते हैं तब, ठीक है। अब इसमें क्या कह रहा है, गरस्ती चालीसा, मतलब जीरो से और चालीस, ये नब्बे के बीच में जब अपन आते हैं तो बीच में चालीस डिग्री कहीं पर होता है, ठीक है। तो चालीस डिग्री पर तो होता है गरस्ती चालीसा, मतलब यहाँ पे हवाएं चलती है। फिर आगे की ओर बढ़ते हैं तो फिर पचास डिग्री आता है, ठीक है। पचास डिग्री पर आते हैं जब हम तो बोलते हैं प्रचंड पचासा, ठीक है। फिर और आगे की ओर बढ़ते हैं तो फिर आती है चीखता साठा, मतलब साठ डिग्री पर, मतलब चालीस डिग्री पर गरजती चालीसा, 50 डिग्री पर प्रचंड पचासा और 60 डिग्री पर चीखता साठा। तो इस तरीके से ये जो एरिया है अपना, ये वाला एरिया, इस एरिया के अंदर ये हवाएं चलती हैं जो कि अपने दक्षिणी गोलार्ध के अंतर्गत होता है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। चौबीसवें नंबर पे आता है शीतोष्ण कटिबंधीय उष्ण कटिबंध की स्थिति है। शीतोष्ण कटिबंधीय उष्ण कटिबंध की स्थिति है, तो इसके अंदर ए ऑप्शन में एक तरफ, दोनों ओर, एक तरफ नहीं और कोई नहीं। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो आपका होगा बी ऑप्शन, दोनों ओर। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। पच्चीसवें नंबर का क्वेश्चन आता है, यदि पृथ्वी पर यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियों, पेड़ पौधों समाप्त हो जाए तो किस गैस की कमी होगी? कार्बन डाइऑक्साइड की, नाइट्रोजन, जलवाष्प या ऑक्सीजन। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो ऑक्सीजन का होगा। और वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है? 21% इसकी मात्रा है। ऐसे कई किताबों के अंदर आपको जो मात्रा मिलेगी वो बीस पॉइंट और सॉरी बीस पॉइंट पिचानवे आपको मिलेगी, ठीक है। कई किताबों में आपको पिचानवे मिलेगी, आपको बीस पॉइंट पिचानवे। बाकी आ, सही देखा जाए तो 21% जो है ऑक्सीजन की मात्रा आपको वायुमंडल में मिल जाएगी। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। 26 नंबर का क्वेश्चन जो है वो क्या कहता है, देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उष्णकटिबंधीय चक्रवात है? हरिकेन, टोर्नेडो, प्रचंड चक्रवात या उपयुक्त सभी। तो इसमें सही आंसर जो है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात को हम हरिकेन के नाम से भी जानते हैं, टोर्नेडो के भी नाम से जानते हैं, प्रचंड चक्रवात के भी नाम से जानते हैं, एक टाइफून के नाम से भी इसको भी जानते हैं। मतलब इसमें सही ऑप्शन जो है वो आपका कौन सा होगा? उपयुक्त सभी, ठीक है। तो सारे के सारे बिंदु इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं अपन। सत्ताईसवें नंबर का क्वेश्चन है, भारत का सर्वोत्तम पर्वत शिखर कौन सा है? Kanchenjunga, Godwin Austen, Mount Everest और या फिर नंदा देवी। तो सही ऑप्शन जो है वो है बी ऑप्शन। आपने के टू का नाम सुना होगा, ये के टू जो है वो गॉडविन ऑस्टिन है, ये भारत का सर्वोत्तम पर्वत शिखर माना जाता है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं अपन। अट्ठाईसवें नंबर का क्वेश्चन है, नंदा देवी एवं फूलों की घाटी नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? A option Uttarakhand, B Uttar Pradesh, C Bihar, D Assam. इसमें सही आंसर जो आपका होगा वो होगा उत्तराखंड, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं अपन। अगला क्वेश्चन अपना आता है उनतीसवां, देश में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? ए 1950, 1960, 1970 या फिर 1980। इसमें सही ऑप्शन जो होगा वो बी ऑप्शन सही है, 1960 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। तीसरे नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित राज्य समूह में वह कौन सा है जहां यात्री रेल डिब्बों का बड़ी मात्रा में निर्माण होता है? Punjab, Tamil Nadu, A option. B option में है उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल और एक ऑप्शन है पश्चिमी बंगाल और पंजाब। इसमें सही आंसर जो ए ऑप्शन होगा अपना पंजाब और तमिलनाडु। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं अपन। इकतीसवें नंबर का क्वेश्चन है, Rajasthan का कौन सा जिला हाड़ौती का पठार में शामिल नहीं है? देखो कोटा शामिल है, बारा शामिल है, झालावाड़ शामिल है, ठीक है, ये सारे शामिल है, पर दौसा जो है वो शामिल नहीं है। तो इसके अंदर ए ऑप्शन इसका दौसा होगा जो कि शामिल नहीं है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। बत्तीसवें नंबर का क्वेश्चन है, Rajasthan का वह जिला जिसमें औसत वर्षा सबसे अधिक होती है। तो इसमें सही आंसर जो है वो देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं ए में आता है भरतपुर, बी में बांसवाड़ा, सी में झालावाड़ और डी में सिरोही। इसमें सही आंसर जो है वो बांसवाड़ा का है। यहाँ पर सौ सेमी वर्षा यहाँ पर हो जाती है, ठीक है, तो इसमें सही आंसर क्या होगा? बांसवाड़ा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए तैंतीसवां क्वेश्चन क्या है, किस नदी पर ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर के अधीन हैंगिंग ब्रिज बनाया जाना प्रस्तावित है? बनास पर, चंबल पर, काली सिंध पर या फिर लूनी पर। तो सबसे आ, सही आंसर जो है वो आपका होगा चंबल। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौंतीसवें नंबर का क्वेश्चन जो है वो है, विश्व की सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी मानी जाती है, दोमट, कछारी, लवणीय, अम्लीय या फिर रेतीली। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो होगा दोमट या कछारी मिट्टी, जो कि सबसे ज़्यादा उपयोगी और सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी मानी जाती है, जो कि नदियों के द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी होती है ये, तो इसलिए ये उपजाऊ मिट्टी होती है। चलिए अगला क्वेश्चन अपना आता है पैंतीसवें नंबर का क्वेश्चन, बेकरीज India लिमिटेड की स्थापना कहाँ की गई थी? ए ऑप्शन में जयपुर, बी कोटा, सी उदयपुर और डी है अपना जोधपुर। तो इसमें सही ऑप्शन जो है वो अपना सही होगा जयपुर के अंदर ये बेकरीज India लिमिटेड की स्थापना की गई थी। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। छत्तीसवें नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से किस स्थल में मैंडेट शासक के सोलह सिक्के प्राप्त हुए हैं? बैराठ में, नगरी, रेड व नगर। इसमें सही ऑप्शन जो है वो आपका होगा बैराठ जो है, बैराठ है ये, ठीक है, तो इसमें इसके अंदर सोलह सिक्के प्राप्त हुए हैं। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। सैंतीसवें नंबर का क्वेश्चन आता है, वांगड़ के परमारों का अंतिम शासक कौन था? विजयराज, चामुंडाराज, डंबर सिंह या फिर जय सिंह प्रथम। तो इसमें सही ऑप्शन आंसर सही होगा वो होगा ए ऑप्शन विजयराज। तो इसमें विजयराज जो है वो सही ऑप्शन होगा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं।
सैंतीसवें नंबर का क्वेश्चन, सॉरी अड़तीसवें नंबर का क्वेश्चन आता है अपना, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के समय धौलपुर के शासक कौन थे? राणा भगवंत सिंह, राणा निहाल सिंह, राणा राम सिंह राणा और उदय भान सिंह राणा। देखिए तो इसमें सही आंसर जो अपना होगा वो होगा ए ऑप्शन, राणा भगवंत सिंह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है उनतालीसवां, विजय सिंह पथिक बिजोलिया किसान आंदोलन के पृथक विस किस वर्ष में हुए? मतलब आपको इसमें बताना है किसान आंदोलन के बारे में जो कि बिजोलिया से संबंधित है। तो ये इसमें ए ऑप्शन में तो 1927, 1921, 1919 या 1941। सही आंसर जो है वो है 1927 के अंदर ये आंदोलन से पृथक हो गए थे। ठीक है, विजय सिंह पथिक बिजोलिया आंदोलन से अलग हो गए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आता है, चालीसवें नंबर का क्वेश्चन है, मई 1947 को काली बाई अपने अध्यापक को मुक्त कराने के दौरान पुलिस की गोलियों द्वारा भून दी गई। वह किस जिले से थी? उदयपुर से थी या फिर डूंगरपुर, बांसवाड़ा या फिर जैसलमेर? तो इसका सही आंसर जो होगा वो आपका होगा डूंगरपुर। डूंगरपुर जिले से ये आ, कालीबाई जो थी वो संबंधित थी। चलिए आगे क्वेश्चन अपना आता है, इकतालीसवें नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा महल जयपुर में स्थित है? ए ऑप्शन में सामोद महल, जगनिवास महल, राजमहल या अरसी विलास महल। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो आपका होगा सामोद महल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आता है बयालीसवें नंबर का क्वेश्चन, चल देखते हैं क्या कहता है। निम्नलिखित में से किस शासक ने टोंक में प्रसिद्ध मंदिर श्री कल्याण जी का निर्माण करवाया था? ए ऑप्शन में राव सुरजन हाड़ा, दूसरा राजा देग, सी ऑप्शन जो है महाराणा प्रताप सिंह और डी ऑप्शन जो है वो राणा राज सिंह। तो इसमें सही जो ऑप्शन होगा वो होगा इसमें राणा देग। ठीक है, इसमें बी ऑप्शन जो है वो आपका इसमें राइट होगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। तियालीसवें नंबर का क्वेश्चन जो है वो है प्रसिद्ध घोटिया अंबा का मेला Rajasthan के किस जिले में या किस जिले से संबंधित है? सीकर, बांसवाड़ा, झालावाड़ या फिर जालोर। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो होगा आपका बी ऑप्शन, बांसवाड़ा से संबंधित। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना देखते हैं। चौवालीसवां क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? सबसे पहला ऑप्शन जो है वो है थर्टी सातम भाद्रपद कृष्ण सप्तमी को मनाई जाती है, बी ऑप्शन। चालीसवा महोत्सव 16 जुलाई से 24 अगस्त तक मनाया जाता है। और सी ऑप्शन है असूड़ फार्म बड़े शुल्क पक्ष चौदस के दिन मनाया जाता है। और डी ऑप्शन में थड़ी सातम के दिन भगवान झूलेलाल जी का जन्म हुआ था। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो आपका डी ऑप्शन है, थड़ी सातम के दिन भगवान झूलेलाल जी का जन्म हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। पैंतालीसवें नंबर का क्वेश्चन है, Rajasthan लोक गीतों में गाए जाने वाला नेतल का भरता किस लोक देवता के संदर्भ में है? तेजाजी, हड़बूजी, बाबूजी या रामदेव? तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा अपना डी ऑप्शन रामदेव जी। चलिए अगला क्वेश्चन है, छब्बीस छियालीसवें नंबर का क्वेश्चन है, कोटा राज्य प्रजामंडल के संस्थापक थे मीठालाल व्यास, मागाराम वैद, शिवशंकर गोपा या फिर नैनू राम शर्मा। तो इसमें सही ऑप्शन जो है वो है डी ऑप्शन नैनू राम शर्मा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सैंतालीसवें नंबर का क्वेश्चन, निम्नलिखित में से गलत युग्म को पहचानिए। तो इसमें आपको सही देखना है। बिजोलिया किसान आंदोलन, सॉरी इसमें गलत जो युग्म है उसे पहचाना, मतलब इसमें से तीन सही और एक गलत ऑप्शन दिया हुआ है। जैसे कि बिजोलिया किसान आंदोलन विजय सिंह पथिक से संबंधित था, ये राइट है। बेगू किसान आंदोलन जो है रामायण सॉरी राम नारायण चौधरी से संबंधित है, सही है भी। और मीणा आंदोलन, ठीक है, मोतीलाल तेजावत, ये ऑप्शन थोड़ा मिस्टेक में है, ठीक है। भगत आंदोलन गुरु गोविंद गिरी, ये भी सही है, मतलब इसमें डी ऑप्शन जो है मीणा आंदोलन जो है ये आपका रॉन्ग आंसर है। तो मतलब आपका सी जो है युग्म गलत माना जाएगा, ठीक है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं अपन। अड़तालीसवें नंबर का क्वेश्चन आता है, बिजोलिया किसान आंदोलन में किस जाति के किसान सर्वाधिक संख्या में थे? सिख, मनसा, मेव या धाकड़? तो इसमें सही आंसर जो होगा वो होगा अपना धाकड़, डी ऑप्शन। और ये ऊपर माल क्षेत्र, कौन सा क्षेत्र? ऊपर माल क्षेत्र से संबंधित है। और इस आंदोलन को प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ आपके सत्तानवे में, ठीक है, आरंभ किया गया था। ऊपर माल क्षेत्र से इसे आरंभ किया गया था, जिसमें सबसे ज़्यादा सर्वाधिक जाति जो थी वो धाकड़ जाति से संबंधित थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उनचासवां क्वेश्चन है, Rajasthan राज्य का स्वरूप वर्तमान स्वरूप किस तारीख से है? वह है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास या एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। तो इसमें सही ऑप्शन जो आपका होगा डी ऑप्शन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, ठीक है। अगला क्वेश्चन पचासवें नंबर का आता है, देखिए क्वेश्चन क्या है, मनो शारीरिक, ये सॉरी ये शारीरिक है, थोड़ा सा मिसप्रिंट है, मनो शारीरिक, शारीरिक मानना आप इसको, ठीक है। मनो शारीरिक पक्ष के प्राय उद्देश्यों का वर्गीकरण किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो ए ऑप्शन में आता है सिम्पसन द्वारा, एडम, एडम्स द्वारा, या फिर वेल्सेन द्वारा, या फिर गुड द्वारा। तो इसमें ए ऑप्शन आपका सही माना जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन अपना आता है इक्यानवे नंबर का क्वेश्चन है, इक्यानवे, निम्नलिखित में से कौन सा अभिनयकरण प्रविधि का सोपान नहीं है? कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार करना, छात्रों द्वारा विषय वस्तु का चयन करना, मूल्यांकन प्रविधियों का चयन करना, और डी ऑप्शन जो है बुद्धिमान छात्रों का चयन करना। तो इसमें सही आंसर जो होगा डी ऑप्शन, वो है बुद्धिमान छात्रों का चयन करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं अपन। बावनवें नंबर पे है तू पढ़ विधि किस विधि को कहा जाता है? व्याख्यान विधि को, पाठ्य पुस्तक विधि को, समस्या समाधान विधि को, या फिर कहानी विधि को। तो इसमें सही आंसर जो होगा ए ऑप्शन सही है अपना, ठीक है, व्याख्यान विधि को। चलिए अगला क्वेश्चन अपना आता है तिरपन नंबर पे, समस्या समाधान विधि का सर्वप्रथम विचार किसने दिया? सुकरात ने, अरस्तु, प्लेटो या फिर सभी ने, उपयुक्त सभी ने। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो आपका होगा सुकरात ने। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। चौवे नंबर, चौवनवे नंबर पर क्वेश्चन आता है अपना, अवधान संबंधित समस्या में निम्न में से कौन सा शारीरिक या स्वास्थ्य संबंधित कारण नहीं है? आनुवांशिक रोग या बीमारी, सी ऑप्शन में है औसत से कम बौद्धिक स्तर, डी ऑप्शन में है जैन रासायनिक असंतुलन। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो होगा अपना औसत, सी, औसत से कम बौद्धिक स्तर। चलिए अगला क्वेश्चन अपना है पचपनवें नंबर पे, सामाजिक अध्ययन के क्षेत्र के अंतर्गत निम्न में से किस तथ्य का अध्ययन किया जाता है? ठीक है, सबसे पहला ऑप्शन है, आ, थोड़ा सा मिसप्रिंट है ये भी, ठीक है, और बी ऑप्शन में जो है आ, मानवीय संबंधों का अध्ययन, सी ऑप्शन में है नागरिकता की शिक्षा, और डी ऑप्शन में है उपयुक्त सभी। तो इसमें डी ऑप्शन में सही जो है वो डी माना जाएगा, इसके अंदर उपयुक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। छप्पनवें नंबर का है, पाँच वर्ष तक के बालकों को किस प्रकार से शिक्षण दिया जाना चाहिए? तो इसमें सही आंसर देखिए, चार्ट दिखाकर, खेल द्वारा, वीडियो द्वारा, ये फिर रेखा चित्र द्वारा। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो अपना होगा बी ऑप्शन, खेल द्वारा बच्चों को शिक्षा या शैक्षणिक विधियां दी जानी चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
सत्तावनवें नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से किसे आउटपुट डिवाइस कहा जाता है? आउटपुट का मतलब होता है मतलब कंप्यूटर से बाहर लगने वाला, जैसे कि जॉयस्टिक है, मॉनिटर है, सीपीयू या पेन ड्राइव। तो इसमें जो सही आंसर जो होगा आउटपुट वाला वो आपका होगा मॉनिटर। देखिए जॉयस्टिक से हम इनपुट अंदर निर्देश देते हैं, सीपीयू जो होता है वो भी अंदर का निर्देश होता है, पेन ड्राइव जो होता है वो भी अंदर का तो इसमें सही आंसर जो होगा मॉनिटर, जो कि आउटपुट देता है आपको, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन अट्ठावनवें नंबर पर, भारत का सर्वप्रथम प्रायोजन विधि का प्रयोग किस राज्य में किया गया? हरियाणा में, Rajasthan में, पंजाब में या फिर गुजरात में? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा आपका पंजाब, ठीक है, पंजाब इसमें सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। उनसठवें नंबर का क्वेश्चन है, मूल्यांकन की प्रक्रिया है। सबसे पहला ऑप्शन ए, उद्देश्यों की उपलब्धियों के विस्तार का निर्धारण करना, निर्माण की गुणवत्ता व मूल्यांकन का निश्चय करना, डी सी अनुदेशक के परिणामों की तुलना और डी उपयुक्त सभी। तो इसमें सही आंसर जो होगा वो होगा उपयुक्त सभी, सही आंसर होगा, क्योंकि मूल्यांकन की जो प्रक्रिया होती है उसमें उद्देश्यों की उपलब्धियों का विस्तार से निर्धारण किया जाता है, निर्माणों की गुणवत्ता व मूल्यांकन पर निश्चित किया जाता है, अनुदेशन के परिणामों की तुलना भी हम करते हैं। तो इसमें तीनों ऑप्शन जो है <clears throat> वो सही होंगे। चलिए अगला लास्ट क्वेश्चन जो अपना आता है वो है साठवें नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से मूल्यांकन का संबंध किससे है? विषय वस्तु से, मूल्यांकन प्रविधियों से, अधिगम अनुभव से या फिर उपयुक्त सभी। तो मैं बताऊं आपको इसके अंदर तीनों ही ऑप्शन सही है, विषय वस्तु पर, मूल्यांकन पर और अधिनियम अनुभवों पर। तो मतलब इसमें जो डी ऑप्शन जो है उपयुक्त सभी, इसमें सही आंसर आपका होगा। चलिए ठीक है, तो ये आज मैंने आपको साठ प्रश्न बताए जो कि REET SST MODEL PAPER - 2022 के नए सिलेबस से संबंधित है। मेरे हिसाब से आपको ये पेपर अच्छा लगा होगा, ठीक है। तो इस पेपर की ढंग से आप तैयारी कीजिए। ये पेपर आपको कैसा लगा, ये मॉडल पेपर जो आपको आपके लिए मैं आपके लिए लेके आया हूँ, ये आपको आ, आगे तक लेके जाएगा। इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आपको मिले। मैं भगवान से यही आशा करता हूँ कि आपके सही क्वेश्चन आपको इससे प्राप्त हो जाएं, आपको मिल जाए, ठीक है। तो आज इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा मेरे कमेंट्स बॉक्स में डाल के बताएं। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।